कोरोना की वजह से दो साल तक बाधित रही कांवड़ यात्रा फिर से शुरू हो गई है। तमाम कांवड़िए गंगा जल लेने के लिए हरिद्वार आने शुरू हो गए हैं। इसके साथ ही साथ इस कांवड़ यात्रा पर आतंकी हमले का साया भी मंडराने लगा है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अलर्ट जारी किया है, जो सुरक्षा व्यवस्था है उसको और बढ़ाया जाए और अलर्ट पर रहने की बात कही है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार सर। सर, क्या क्या तैयारियां उत्तराखंड पुलिस द्वारा की गई हैं अभी जो कांवड़ यात्रा के लेकर के?
देखिए, कांवड़ मेला हमेशा से बहुत ही संवेदनशील रहा है और वर्ष 2007 में एटीएस यूपी ने एक बड़ा मॉड्यूल पकड़ा था राष्ट्र विरोधी तत्वों का, और तब पता चला था कि कांवड़ मेला उनके निशाने पर था। उनसे पूछताछ में तब के बाद से ही हम लोग कांवड़ मेला में हमेशा एक्स्ट्रा अलर्ट रहे हैं और हमारी पूरी तैयारियां हैं। हरिद्वार से लेकर के नीलकंठ तक लगभग 400 कैमरे, CCTV कैमरे निगरानी करते हैं 24 घंटे, और उसको हमारे कंट्रोल रूम में बैठा आदमी उनको कैमरों को जूम और टिल्ट भी कर करके एक एक कोने को खंगालता रहता है। इस, अब इस बार हमने ड्रोन कैमराज भी लगाए हैं, हमारी एटीएस की टीमें लगी हैं, कमांडोज लगे हैं, बम डिस्पोजल स्क्वाड्स लगी हैं। तो हम लोग पूरी तरह सतर्क हैं और हर जगह पे हमारी नज़र है और किसी को भी जो है कोई राष्ट्र विरोधी तत्व तो इस तरह के मंसूबे पालता है तो उसको सफल नहीं होने दिया जाएगा।
सर, आप तो हरिद्वार के एसएसपी रहे, पुराना लंबा अनुभव भी है। कांवड़ यात्रा को लेकर जिस तरह से दो साल तक बाधित रही, अभी केदारनाथ और ये तमाम चार धाम यात्रा में देखा एक रश जो आ गया था, कहीं ना कहीं आप लोगों ने भी अनुमान लगाया चार करोड़ लोग जो है आएंगे, तो इतनी जो संख्या में जब लोग आएंगे ट्रैफिक मैनेजमेंट कैसा रहेगा, बाकी सारी चीजें कैसे रहेंगी, क्योंकि जिस तरीके से देखा है पूरी गलियां पैक हो जाती हैं, उसको लेकर कैसे मैनेज किया जाएगा?
देखिए, इसका प्रबंधन बहुत बड़े स्तर पर होता है और हमारे लगभग पंद्रह सुपर जोन बने हैं, पैंतालीस जोन बने हैं और एक सौ तिरतालीस सेक्टर्स बने हैं। पूरे स्टेट में एक सौ पचहत्तर सेक्टर बने, तो सब हमारी तैयारियां हैं। एक एक जगह हमने इसको अच्छे से कवर किया हुआ है और चाहे वो ट्रैफिक प्रबंधन हो, भीड़ प्रबंधन हो, भगदड़ की दृष्टि से हो, हर जगह हमारी नज़र है। तो हमारा पूरा प्रयास होगा कि कुछ भी नहीं होने पाए। और ये जो भीड़ है, ये 2019 पीक था हमारा, चार धाम का भी पीक था और कांवड़ यात्रा का भी पीक था। तो हमारा असेसमेंट ये था कि इस बार उससे ज़्यादा लोग आएंगे, चार धाम में तो प्रूव भी हो गया और यहाँ भी आएंगे। अभी तक तो पिछले दो ढाई दिन में दस लाख लोग आए हैं, तो आने वाले समय में ये मेला और बढ़ता जाएगा। तो हम लोग उसके लिए तैयार हैं और ये अनुमान माना जा रहा है कि पिछला जो उन्नीस का पीक था तीन करोड़ तीस लाख, उससे ज़्यादा ही यात्री आएंगे। और जैसा मैंने कहा कि हमारी ओर से तैयारी पूरी है।
सर, डाक कावड़ जो है 20 तारीख से आना शुरू होती है, तब उस वक्त देखा जाता है कि जो देहरादून, हरिद्वार और जो दिल्ली वाला जो हाईवे है उस पर मैनेजमेंट कैसे, किस तरीके का रखा गया है इस बार? जो क्या वो बंद किया जाएगा, रूट डाइवर्ट किया जाएगा? जो नॉर्मल जो यात्री हैं जो जो वापस इधर से हरिद्वार से दिल्ली जाते हैं उनके लिए क्या प्लानिंग रहेगी?
देखिए, जो इस बार चेंज इतना है कि सारे रास्ते वो हो गए हैं, फोर लेन हो गए हैं, तो उसके लिए हमने यूपी से टाई अप कर लिया है। तो इस बार आम यात्री को कम से कम असुविधा होने दी जाएगी। कांवड़ वाले तो आराम से सुविधाजनक रूप से चलेंगे ही, जो आम आदमियों को जो असुविधा होती थी उसको भी मिनिमम पे रखा जाएगा। और हमारा उनसे लगातार कोऑर्डिनेशन चल रहा है कि कैसे जो है एक लेन को पूरी तरह से ग्रीन रखा जाएगा और बाकी लेन भी बंद नहीं होने पाए, इसके लिए हमारी पूरी तैयारी है, कोऑर्डिनेशन है।
सर, एक चीज आती है कि जो नशे को लेकर के तमाम चीजें आती हैं कि जिस कांवड़ यात्रा के दौरान देखा जाता है बहुत भारी संख्या में जो है चाहे चरस गांजा हो और ये सारी चीजें, इन पे ज्यादा काफी बिक्री जो है बढ़ जाती है। हरिद्वार में ही कई बार जो पिछली पुरानी रिपोर्टें भी आई हैं, करोड़ों का जो है गांजा बिकता है। तो इसको लेकर के क्या इसमें जो है अभी आपकी तरफ से, पुलिस की तरफ से क्या तैयारियां की गई हैं?
नहीं, हमारी पूरी तैयारी है और किसी को भी नशा आदि नहीं करने दिया जाएगा। कोई भी जो है श्रद्धालु अगर ऐसा प्रयास करते हैं तो पहली बात तो गंगा जी की मर्यादा को खत्म कर रहे हैं, पवित्रता को खत्म कर रहे हैं, तो गंगा जी के किनारे इस तरह की हरकतें उनको नहीं करनी चाहिए। फिर भी कोई अगर प्रयास करता है तो उसके विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी।
सर, जो लोग आ रहे हैं कांवड़ यात्रा में उनको क्या कहना चाहेंगे, क्या क्या चीजें ध्यान में रखें? जो एक पोर्टल भी आप लोग की तरफ से लॉन्च किया गया है, उस पर क्या प्रक्रिया है और क्या?
देखिए, वो तो हमने रजिस्ट्रेशन के लिए किया है, police citizen portal dot U K dot G O V dot in. वैसे भी ये सब हमने अब एक उत्तराखंड पुलिस ऐप पे डाल दिया, जो सिंगल ऐप है, उस पर सारी सुविधाएं हैं। और तीसरा मेरी अपील यही है कि आप सभी लोग यहाँ पे शिव भक्त आ रहे हैं, गंगा जल लेकर के जाएंगे, तो वो अपनी उसकी गरिमा और पवित्रता को बनाए रखें। कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे कि जो गंगा जी की उस पे पवित्रता पे या गरिमा पे आंच आए। तो आप लोग आइए, खुशी से आइए, हम लोग पूरा आपका स्वागत करते हैं, किंतु कोई ऐसा काम ना करे जिससे किसी और को असुविधा हो।
ये थे उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार, जिनका कहना है कि जितने भी कांवड़िए यहाँ पर आ रहे हैं वो गंगा की पवित्रता और गरिमा को बनाए रखें और ऐसा कोई कार्य ना करें जिससे कि लोगों को असुविधा हो। कैमरा पर्सन मनीष ओनियाल के साथ ध्रुव मिश्रा, एबीपी न्यूज, देहरादून।